राजधानी शिमला में दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा रोपवे प्रोजेक्ट शुरू होने जा रहा है शिमला शहर में बढ़ रही जाम की समस्या से निजात दिलाने के लिए ये प्रोजेक्ट महत्वपून साबित होने वाला है 1555 करोड रुपए की लागत से बनने वाला यह प्रोजेक्ट शहर में 13.5-5 किलोमिटर लंबा होगा इसमें 13 स्टेशन होंगे डिप्टी सी एम ने बताया कि शिमला में ट्राफिक की समस्या से निजात दिलाने के लिए यह रोपवे प्रोजेक्ट महत्वपून भूमिका निभाएगा अक्टूबर तक सभी ओप्चारिकताएं पूरी कर काम शुरू कर लिया जाएगा तारा देवी से हम शुरू करेंगे फिर जुदीशल कंप्रेक्स चकर जाएंगे और फिर तूटी कंडी पार्किंग पे आएंगे फिर न्यू आईस बीती पे आएंगे फिर रेल्वे सेशन पे आएंगे फिर ओल्ड आईएस बीती पे और फिर लिफ्ट पे फिर सेकरिटेरियट पे नब बहार संजोली आईजी एमसी आई स्केटिंग रिंग और एक सो तीन नियर होटल से सल तो ये तेरा अजा स्टेशन इसके बनेंगे और जो भी यहां की कंजेशन को कम करने के लिए ये एक बड़ा महत्रपूर्ण प्रोजेक्ट है जिसके के लिए जो भी राशी की जरूरत थी जो भी रोपिक कॉर्पेशन ने मांगा था इस साल वो राशी हमने उपलब्द करवा दी है चाहे वो कंसल्टेंट्स के लिए मांगी थी चाहे वो फॉरेस्ट के लिए मांगी थी चाहे किसी और के लिए मांगी थी वो पैसा क्योंकि हम इस प्रोजेक्ट को टॉपमॉस प्रियर्टी दे रहे हैं इसलिए वो पैसा इनको उपलब्द करवा दिया गया है और अब आगे बढ़ने की बात है कि हम किस ठंग से इसको आगे लेके जाएंगे और इसमें जो जो टिकेट का वो रेट होगा वो बस के रेट के आसपास ही तो ताकि इसको बढ़ावा दिया जा सके और हमने जो अब डेडलाइन्स रखी है इसमें प्रोजेक्ट को पांट साल में हम कप्रीड करना चाहते हैं लेकिन धाई साल के असपास हम इसको जब इसका अनिशल स्टेजिस बन जाएंगी तो हम इसको शुरू करना चाहेंगे और इसकी एफसीए की कलेर्स के लिए जो लोड करने के लिए हमने 15 दिसंबर 2023 का समय रखा है और टी सी पी की अप्रूवल्स के लिए भी 15 दिसंबर 2023 का समय रखा है और इसकी बिड्स जो है कतिस मार्च चे दोजार 24 को हम करने के लिए प्रयासरत है ट्राइपपार्टी नेगोसेशन नेगोसेशन के लिए भी 33 मार्च 2024 का समेह रखा है इसमें ट्राइपार्टी नेगोसेशन होगा क्योवकि हिमाचल सरकार, केंदर सरकार और बैंक तीनों के बीच का ये है और कंस्ट्रक्शन जो है इसकी हम फोर्थ क्वार्टर में अक्टूबर के आसपास शुरू करने की स्थिती में पहुचना चाह रहे हैं और इसके लिए जो भी एक्सपर्ट्स की जरूरत है उन सब को जो है इस समय हमारा रोपे कार्परेशन इसमे दिन रात काम कर रहा है